आप सब का वेलकम है में इस टूटोरियल में और आज मैं आपको बताऊंगा कि टॉक्सिक जोगर का कंसेप्ट कैसे क्रेट करा जाता है वह भी पिक्सार्ट के अंदर बहुत ही एजी है आप सब के लिए बनाने के लिए बहुत फास्टी में बताऊंगा और अच्छे से करते हैं और पिन इस डिस्किप्शन डाउनलोड में हैं आप डाउनलोड कर सकते हैं दो लिंक होगी एक मीडिया फाइर की होगी और एक टेलीग्राम ग्रुप की टेलीग्राम ग्रुप में आपको सबसे जल्दी पहले पिन जीस मिल जाएंगे और नोडिफिकेशन भी आज करें और स्टार्ट करते हैं टुटोरियल के साथ जल्दी से यहां सबसे पहले मैं बीजी लोड कर देता हूं और फोन को कर देता हूं थोड़ा रोटेट तब तक आप चैनल को लाइक हैं सब्सक्राइब जरूर कर दें क्योंकि इस पर बहुत ही ऑसम कंटेंट आता रहता है तो वह आपके लिए हैल्फुल रहेगा और फिर यहां एड़ फोटो में आता हूं और मैं अपने आपको कर देता हूं सबसे पहले इंपोर्ट इंपोर्ट करके थोड़ा सा जूम और फ इतने आपको चाहिए है आप उतने कर सकते हो और सॉर्य वह पीच में स्किप हो गया एक दम से एड़ फोटो पर आना है और आपको अब यहां से टैटू सेलेक्ट करने हैं कर दो कि अब चैसे मर्जी सेलेक्ट कर सकते हैं और लगा सकते हैं सो वह बस मैंने 6 इन अपने साइस के साप से कट कर रहा आप उसे अपने हिसाप से कट कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है और यहां हिट कर देता हूं कर को तो यहां पर फिर उसके उसके बाद मैं यहां पर यह रखतेता हूं अपना फेस मास्ट जो सबसे मेन है फोटो का और जो है यह इसमें यह रखता हूं यहां पर अराउंड अपने फेस के कि यह पूरा ब्लैंड हो जाए अच्छे से तो यहां यह ब्लैंड हो चुका है थोड़ा सा बस हलका सा रखना है मैंने वो फेस के अकोर्टिंग पूरा कट कर रखा है अगर आपको कोई और जगे भी करना हो तो आप कर सकते हैं उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके बाद एड़ फोटो में आना है आपने फिर यहां से लाइट सुठानी है सारी तो लाइट मैंने ऐसे ड्रॉव कर रखी है कि आपके पूरे फेस पे भी सेट हो जाएगी और हर जगे सेट रहेगी वो और कहीं प्रॉब्लम आएगी ही नहीं आपको अगर आपने एक बार फेस पे सेट कर दी प्रॉब्लम आपको तो यहां यह इतना रहेगा और जो जो एक्सेस है उसे आप रेज कर सकते हैं मैं रेज कर देता हूं जो एक्सेस लाइट है यहां पर यह थोड़ी अलग लग रही है तो इसे रिमूव कर देता हूं है और यहां पर टिक कर देता हूं और यह पर्फेक्टी ब्लैंड हो गई है और यहां से भी टिक अब उसके बाद थोड़ा और एक है फिर वह ब्लड शॉट ब्लड शॉट नहीं पहले आप एरो डाले तो यहां एरो एड़ करना है अपने लाइक यहां पर अगर मुझे ब्लड शॉट चीए तो ठीक है फिर उसके बाद एड़ फोटोस में आना है और यहां से ब्लड लेना है और इसको यहां पर रखना है और फिर नीचे जाके ब्लेंड मोड और मॉल्टिप्लाइब तो यह कुछ ऐसा दिखेगा और पर्फेक्ट दिखेगा तो आप देख सकते हैं बिल्कुल पर्फेक्ट यहां पर देख रहा है अब ऐसे कुछ चीज रह नहीं गई है इसमें PNG में सारी हो चुकी है और यह एक यह नहीं तो यहां पर आपको थोड़ए सी कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज करना है मतलब डिक्रीज की तरफ लेकर जाना है और एक क्लारीटी थोड़ए सी करते आपने इसापसे और सैचुरेशन थोड़ी हाय रखें क्योंकि ग्लो दिखाना है आपने और थोड़ा मुझे ब्लू इस्टोन टाइप सा चाहिए और हाइलाइट ज्यादा रखें क्योंकि आपके पीछे मून है और वो ग्लो लगना चाहिए टैंप्रेचर थोड़ा डाउन अड्जेस्ट करता हूं और यहां पर यह हो चुकि यह फोटोर लगबग अब एक ग्लिच वाला एफेक्ट कि अग्याइब तो यहां डाल के हलका सा फेड कर दें तो यह एक एस्थाटिक और जितने भी चीज़े आपकी ब्लेंडिंग नहीं हुई है वह अपने आप हो जाएंगे इससे तो यहां यह फोटो रेडी कर दिया मैंने तो जरूर यह पीएज दिए और पीएज डाउनलोड करें पीएंज चेक करता रहूंगा और आपको शाउट आउट दूँगा जो भी अच्छी इमेज बनाएगा तो थैंक यू गाइज और इंस्टेग्राम को जरूर मेरे फॉलो करें और चैनल को सस्क्राइब